नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज मंथन के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, आज के विषय पर बातचीत शुरू करने से पहले अपनी सबसे पहले बालासोर में जो कोरोमंडल एक्सप्रेस और यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस की दुर्घटना हुई है, भयानक दुर्घटना है। माना यह जा रहा है कि 1999 के बाद ये देश में सबसे बड़ी रेल दुर्घटना है। अब तक 280 लोगों की मौत की सूचना है और कई सौ लोग घायल हैं। तो दोस्तों, हम इस घटना पर, इस दुर्घटना पर हमें अपनी टीम की तरफ से पूरा गहरा अफसोस है, बहुत दुख है और हम मृतकों के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और जो लोग घायल हैं उनकी जल्दी से जल्दी सेहत सुधरे, अपने घर वो वापस जाएं, इसकी कामना करते हैं और सरकार से ये अपेक्षा करते हैं कि लोगों को सही राहत और सही अनुदान या उनके लिए जो भी ज़रूरतमंद चीज़ें हैं ज़रूरत की, वो सब उपलब्ध सरकार कराएगी। तो दोस्तों, आज हम न्यूज़ मंथन में बीते सप्ताह की तीन बड़ी खबरों पर बात करेंगे। हमारी सबसे पहली खबर है Rahul Gandhi को लेकर। भले ही वो कांग्रेस पार्टी के आज राष्ट्रीय अध्यक्ष ना हों, भले ही वो विपक्ष के नेता भी ना हो संसद में, भले ही वो सांसद ना हो, लेकिन Rahul Gandhi इस वक्त भी देश की जो विपक्षी राजनीति है उसके सबसे बड़े आकर्षण के केंद्र बने हुए हैं। तो Rahul Gandhi इस वक्त जिस तरह से अमेरिका में बोल रहे हैं, जो सवालात वो उठा रहे हैं, उससे भारतीय जनता पार्टी और Modi जी की जो सरकार है उसमें खलबली सी मची हुई है। पहले यही भारतीय जनता पार्टी और यही Modi जी की सरकार के लोग उनका मजाक उड़ाते थे, उन्हें कोई पप्पू कहता था, कोई बबलू कहता था, तरह तरह की बातें, और पूरी RSS BJP की मशीनरी लगी रहती थी कई सालों तक कि कैसे इस व्यक्ति को हम इस तरह से मजाक का विषय बना दें कि इनको तो कुछ आता ही जाता नहीं है। लेकिन जब वो देश और विदेश में लगातार बोलने लगे तो लोगों ने देखा कि ये आदमी तो बहुत पढ़ा लिखा सा है, खासकर भारतीय राजनीति के स्टैंडर्ड से, और ऐसी स्थिति में उनकी बातें अपील करने लगीं। वैसे भी हमारा समाज आमतौर पे दुनिया के अन्य मुल्कों के मुकाबले अगर देखा जाए तो काफ़ी वाचाल किस्म का समाज है।
हमारे यहाँ लोग बहुत बोलते रहते हैं। आप देखिए, किसी दफ्तर की बात छोड़िए, किसी पान की दुकान पे चले जाइए, रेस्टोरेंट में चले जाइए, होटल में चले जाइए, किसी गलियारे, किसी चौराहे, किसी कहीं भी आप बैठ जाइए, चौक में बैठ जाइए, आपको लोग अलग अलग विषयों पर इतना ज्ञान दे देंगे कि आप परेशान हो जाएंगे। यहाँ तक कि आपके रोग और आपकी बीमारी की दवा तक बता देंगे। तो डॉक्टर तो बिल्कुल बिल्कुल बेकार हो जाएंगे। यहाँ हर व्यक्ति डॉक्टर बन जाता है, हर व्यक्ति प्रोफेसर बन जाता है, हर व्यक्ति इतिहासकार बन जाता है। तो हमारे समाज में ये बरसों बरस से है, माने हमें तो लगता है कि ये सदियों से है कि हमारा समाज कुछ ज़्यादा ही बोलता है, कुछ ज़्यादा ही अपने को तिस्मार खां समझता है हर व्यक्ति यहाँ, कि वो कुछ जानता है और ज़्यादा। लेकिन सब लोगों के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता। अब जैसे आदिवासियों का समाज है, अब जैसे जो और सुशिक्षित लोग हैं, बड़े गंभीर किस्म के एकेडमिशियन हैं, प्रोफेसर्स हैं, वो अपने अपने विषय पर बोलते हैं। अब आप टेलीविज़न चैनलों पर देखिए तो वो ज्योतिष से लेकर फुटबॉल तक, विज्ञान से लेकर के और कला तक, हर विषय पर बोल देंगे एंकर। Rahul Gandhi भी बहुत सारे सियासतदानों की जो भीड़ है अपने देश में, उसमें वाकई उन्होंने एक अलग इमेज अपनी हाल के वर्षों में बना ली है कि वो अलग हैं, और अलग इस मामले में है कि वो बकझक नहीं करते, वो चीखते चिल्लाते नहीं हैं, बहुत शांति से अपनी बात कहते हैं। शुरू में अपने समाज में लोगों ने इसको एक दब्बू की तरह लिया होगा, लेकिन जैसे जैसे उनकी बातें लोगों को समझ में आने लगी, और ख़ासकर जो ये यात्रा थी bharat jodo yatra, इसमें तो बहुत समझ में आई। कोविड के बारे में, कोविड-19 के बारे में जो बातें Rahul Gandhi ने कोविड से पहले कही थी, यानी कोविड के महाविस्फोट होने से पहले, वो बिल्कुल सही साबित होने लगी। सरकार के बारे में जो उन्होंने बातें कही थी वो भी सही होने लगी थी। तो लोगों को लगा कि ये आदमी समझदार है और इसकी जो इमेज बिल्ड की गई है सत्ता द्वारा और सत्ता से जुड़े संगठनों द्वारा, वाकई वो एक परियोजना है, एक प्रोजेक्ट है जिसके तहत बताया गया कि इनको कुछ आता जाता नहीं है। और जिनको बिल्कुल आता जाता नहीं है इस देश में, जो बहुत सारे लोग ऐसे सियासतदान में हैं जो सिर्फ टेलीप्रॉम्प्टर पर पढ़ सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, उनके बारे में इमेज बिल्ड कर दी गई कि बहुत ही ज्ञानी है, वो सब कुछ जानते हैं। तो ये अपने मुल्क में हुआ है। तो दोस्तों, अगर आप देखें तो पिछली दो यात्राएं Rahul Gandhi की जो परदेश की हैं, उन्होंने ज़्यादा चर्चा बटोरी है। इसके पहले वो लंदन में गए थे, I think फरवरी और मार्च के महीने में वो लंदन थे, और लंदन में Rahul Gandhi ने जो बातें कही उनको लेकर भारत में काफी बावेला मचा। बावेला मचाने वाले वही लोग थे जो उनको पहले बिल्कुल इग्नोर करते थे, उनको तो जानते मानते ही नहीं थे कि वो पॉलिटिशियन है, मानते ही नहीं थे कि वो स्टेट्समैन हो सकते हैं, मानते ही नहीं थे कि वो राजनीतिक एक ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं जो उनको परेशानी में कभी डालें। लेकिन Rahul Gandhi ने परेशानी में डालना शुरू कर दिया उनको, और bharat jodo yatra ने तो जितना परेशान उनको किया वो पूछिए मत। और दोस्तों, stanford के जो स्टूडेंट्स हैं, मतलब सैन फ्रांसिस्को जब वो पहुंचे उसके बाद I think अगले दिन ये वो stanford के छात्रों से भी मिले और वहाँ पर भी उन्होंने बातें कही। फिर वो वाशिंगटन गए और वाशिंगटन में जो नेशनल प्रेस क्लब में उनका प्रश्नोत्तर है, क्वेश्चन आंसर है, वो इतना ज़बरदस्त है कि उसमें बहुत सारी चीज़ें निकल कर सामने आई और उन्होंने एक तरह से एक दलगत नेता की तरह नहीं बोला, उन्होंने एक भारतीय नेता की तरह बोला। जैसे एक बात मुझे याद आ रही है जिसकी बहुत कम चर्चा की गई है, यहां तक कि कांग्रेसियों ने भी उसकी चर्चा नहीं की है। जब उनसे एक सवाल पूछा गया कि क्या भारत में मुस्लिम लोगों के साथ बहुत ज्यादती हो रही है, उन पर बहुत दमन हो रहा है, तो उन्होंने कहा यस हो रहा है। फिर उन्होंने उसमें जोड़ा कि जो आज इनके साथ हो रहा है सन 80 के दौर में दलितों के साथ यूपी वगैरह में हुआ है और हो चुका है। अब उस समय आप देखिए तो सरकारें किसकी थी? उस समय सरकारें कांग्रेस पार्टी की थी हिंदी हार्टलैंड में, और ये वही दौर है जब दलितों पर अत्याचार की घटनाएं बहुत हुई थी। तो एक तरह से वो कांग्रेस रिजीम में भी जो उत्पीड़न की संस्कृति थी, अत्याचार की जो संस्कृति थी उत्पीड़ित समाज के लोगों पर और फ्यूडल्स के द्वारा, उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। ये मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी में Rahul Gandhi ही ऐसा कर सकते हैं। और तो मैंने हाल के अपनी जिंदगी में कांग्रेस के नेताओं को इस तरह की बात करते हुए नहीं देखा था। तो Modi जी के लिए सचमुच ऐसा नेता, अब आप बताइए, उनकी मेंबरशिप ली जा चुकी है, मेंबरशिप उनकी कैसे गई है संसद से, ये पूरी दुनिया को मालूम हो चुका है। अब तो अमेरिका में भी इसकी खूब चर्चा हुई है। तो ऐसी स्थिति में फिर भी अगर Rahul Gandhi नहीं डर रहे हैं, यानी Modi जी से इस देश के तमाम पॉलिटिशियन विपक्ष के बहुत सारे, मैं सबकी बात नहीं कह रहा हूं, लेकिन बहुत सारे विपक्षी पॉलिटिशियन हैं और उनकी अपनी पार्टी के भी लोग जो बेहद डरते हैं Modi जी से, अमित शाह जी से। ये दो ऐसे ताकतवर लोग हैं सत्ता के जिनसे हर कोई डरता है, माने ज़्यादातर लोग डरते हैं, लेकिन Rahul Gandhi उनसे बिल्कुल नहीं डर रहे हैं, जबकि उनकी मेंबरशिप ले ली गई और उनको ईडी से लेकर पता नहीं कहाँ कहाँ सीबीआई वगैरह की बात मैं कर रहा हूँ, उनसे भी उनका मुकाबला हुआ, कई बार उनसे पूछताछ एजेंसीज ने की, उनकी माताजी से पूछताछ की। इसके बावजूद ये आदमी डर क्यों नहीं रहा है? ये BJP के लिए सबसे बड़ा डर है। BJP के बड़े बड़े नेता इस बात से डरने लगे हैं कि ये Rahul Gandhi Modi जी अमित शाह से डरता क्यों नहीं है। तो एक ये कहानी जरूर भारतीय जनता पार्टी और सरकार में बन रही है जो उनको परेशान कर रही है। तो दोस्तों, Rahul Gandhi ने अपनी यात्रा के दौरान जो Modi सरकार की डेमोक्रेसी को लेकर जो एक समझदारी या अप्रोच है उस पर बहुत जोर दिया और उनका ये कहना था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारे स्ट्रक्चर हैं उनको ये तोड़ रहे हैं, उनको ये ख़त्म कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा संकट है इस देश का इस वक्त। और दोस्तों, प्रधानमंत्री Modi भी अमेरिकी जो सरकार है, जो राष्ट्रपति हैं बाइडेन साहब, उनके निमंत्रण पर 21 से 24 के बीच में इसी महीने अमेरिका जा रहे हैं और वो स्टेट विजिट पर होंगे। 9 साल की अपनी सरकार के दरमियान ये पहला मौका है जब Modi जी अमेरिका में स्टेट विजिट पर जाएंगे। लेकिन इस यात्रा में Narendra Modi जी को निश्चित रूप से Rahul Gandhi द्वारा अमेरिका में उनकी सरकार पर उठाए सवालों की एक छाया हर जगह मंडराती रहेगी। हर जगह Rahul Gandhi ने जो एक माहौल बना दिया है कि इंडियन डेमोक्रेसी किस हालत में है। आप लाख यहाँ BJP के लोग कहते रहें कि परदेश में जाकर Rahul Gandhi ने बोल करके, सरकार की आलोचना करके, Modi जी की आलोचना करके भारत को एक तरह से कटघरे में खड़ा कर दिया है, भारत की निंदा की है और भारत के खिलाफ माहौल बनाया है, ये कोई मानने वाला नहीं है। सरकार की आलोचना भारत की आलोचना नहीं है, प्रधानमंत्री की आलोचना अपने देश की आलोचना नहीं है। ये बात तो बिल्कुल साफ है और इसको लेकर कोई मुझे लगता है कि विवाद नहीं होना चाहिए। और दोस्तों, इस बीच में एक और मसला उठा है, एक विवाद उठा है। मैं समझता हूं कि इस पर बहुत छोटा एक कमेंट करना जरूरी है। इस बीच में Rahul Gandhi ने इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग, जो केरल में उनकी पार्टी का एलाई है और बहुत पुराना एलाई है, उसके बारे में पूछे एक सवाल पर कहा कि नहीं, वो कम्युनल नहीं है, वो सेकुलर पार्टी है और उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इस पर भारतीय जनता पार्टी की IT cell से लेकर बड़े बड़े पार्टी नेता उनके ऊपर टूट पड़े और कहा कि ये जिन्ना की पार्टी को सेकुलर पार्टी कह रहा है Rahul Gandhi. अमित मालविया जो बहुत बड़े नेता हैं और सेल संभालते हैं, IT cell के वो इंचार्ज बताए जाते हैं, उन्होंने तो बाकायदे ट्वीट कर दिया और कहा कि ये जो लीग है ये जिन्ना की लीग को ऐसा कर रहे हैं। अब इन लोगों को इतने, हम तो समझते थे कि अंग्रेजी अंग्रेजी पढ़े हुए नेता आए हैं भारतीय जनता पार्टी में, सभी लोग अब संघ के लोग नहीं हैं, बहुत मॉडर्न लोग भी आए हैं और सत्ता में इतने सालों से हैं, काफ़ी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स में, बड़े बड़ी विश्वविद्यालयों में उनके लोग हैं, ऊपर के पदों पर हैं, तो काफ़ी ज्ञान अर्जित कर लिया है। तो मेरा ये समझना था कि पढ़ाई लिखाई काफ़ी की है कुछ नेताओं ने या थिंक टैंक ने, लेकिन इतना भी वो नहीं समझ पाए कि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल मुस्लिम लीग ये दोनों अलग अलग हैं।
ढाका में 1906 में मुस्लिम लीग पार्टी बनी थी और ख्वाजा जो समीउल्लाह साहब हैं वो उस पार्टी के अध्यक्ष थे, संस्थापक अध्यक्ष। जिन्ना उस पार्टी में 1913 के आसपास आए थे। मैं ये मुस्लिम लीग की बात कर रहा हूं, लेकिन जो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग है ये 1948 में यानी आज़ादी के बाद इसका पुनर्गठन अलग ढंग से किया गया। इसको एक डेमोक्रेटिक सेकुलर पार्टी बनाने के लिए तरीके क्या हों, एक आज़ाद भारत में एक पार्टी जो मुस्लिम हितों के बारे में सोचेगी, देश के हित के बारे में सोचेगी, क्या इसका कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, इस पर जो बात की गई तो 1948 के बाद बहुत सक्रिय नहीं रही। लेकिन 1951 में 1 सितंबर को मोहम्मद इस्माइल की अध्यक्षता में ये पार्टी जो है इसने अपना संविधान एडॉप्ट किया और इसके बाद से 1948 से 1951 तक भी एक्टिविटीज़ थी, लेकिन माना जाता है कि 51 से इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है एक प्रॉपर पार्टी प्लेटफॉर्म के तौर पे काम करने लगी। तो ये चीज़ दोनों को ध्यान में रखनी चाहिए थी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को। उन्होंने जिन्ना की मुस्लिम लीग, पार्टीशन के लिए जिम्मेदार माने जाने वाली लीग, और केरल में काम करने वाली, तमिलनाडु में काम करने वाली जो मुस्लिम लीग है, दोनों को एक समझ लिया और इस पर टेलीविज़न के चैनलों पर इतना बहस हो गई, इतना विवाद हुआ, लेकिन एंकर्स को भी ये बात नहीं मालूम। तो ये कितनी हास्यास्पद, कितनी ये दिलचस्प और कितनी मतलब इस पर आंसू कोई बहाए या इस पर रोए कि अपने टेलीविज़न चैनलों के एडिटर्स और एंकर्स को भी इतनी सारी चीज़ें नहीं मालूम है, जबकि इंटरनेट का ज़माना है, कोई भी गूगल करके देख सकता है। दोस्तों, दूसरी एक बात मैं कहना चाहता हूं कि अभी आमतौर पे एक चर्चा Arvind Kejriwal के कॉन्टेक्स्ट में की जा रही है। Arvind Kejriwal साहब कह रहे हैं कि अध्यादेश जो है जो फेडरल स्ट्रक्चर के खिलाफ है, और वाकई है, इसमें तो कोई दो राय नहीं, और हमारा भी मानना है कि इस अध्यादेश की हर हालत में मुखालफत सभी विपक्षी दलों को करना चाहिए। लेकिन वो कटघरे में खड़ा कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी को कि ये क्यों नहीं अभी तक अनाउंस कर रही है। हर पार्टी के अपने तौर तरीके हैं, कब कौन पार्टी अनाउंस करेगी ये तो उस पर निर्भर करता है। लेकिन बार बार जो केजरीवाल ये कह रहे हैं कि ये 2024 की विपक्षी एकता के लिए अध्यादेश का विरोध से ही बुनियाद खड़ी होगी, ये वाहियात बात है, ये फालतू बात है। इस देश में महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है, इस देश में जो बेरोजगारी है वो सबसे बड़ा मुद्दा है, इस देश में नफरत की जो राजनीति है सबसे बड़ा मुद्दा है, इस देश में बढ़ती हुई असमानता जो है सबसे बड़ा मुद्दा है, इस देश में क्रोनी कैपिटलिज्म का बढ़ता हुआ ये दौर बहुत बड़ा मुद्दा है। अनेक मुद्दे हैं दोस्तों, तो सिर्फ किसी एक मुद्दे को, दिल्ली के मुद्दे को या पंजाब के मुद्दे को या कोई कहे तमिलनाडु के मुद्दे को या बंगाल के किसी एक मुद्दे को पूरे राष्ट्रीय स्तर का सबसे बड़ा मुद्दा बताना, अब देखिए सीबीआई ईडी का जो दुरुपयोग है वो कितना बड़ा मुद्दा है, समाज में सांप्रदायिकता नफरत का जो फैलाव है कितना बड़ा मुद्दा है। तो इन मुद्दों को छोड़ करके किसी एक छोटे मुद्दे को, एक रीजनल एक कॉन्टेक्स्ट वाले मुद्दे को या नेशनल ही कॉन्टेक्स्ट क्यों ना उसका हो, उसको उस पर मुझे लगता है कि बेमतलब राजनीतिक जो दावपेच है एक दूसरे पर कीचड़ उछालने वाला, वो बंद होना चाहिए। और बिल्कुल आखिरी मुद्दा दोस्तों न्यूज़ मंथन का, वो है Brijbhushan शरण सिंह पर घिर गई है Modi सरकार। और यही नहीं दोस्तों, अयोध्या के हिंदू साधुओं का, कथित हिंदू साधुओं का एक समूह भी नंगा हुआ है। जिस तरह उनको सपोर्ट में शुरू में उसने बयानात दिए, उनके साथ फोटो खिंचवाई, बहुत सारी ऐसी बातें हमने देखी हैं हाल फिलहाल। दोस्तों एफआईआर के अखबारों में आ जाने के बाद एफआईआर के जितने बड़े इश्यूज हैं, जो जो उसके मुद्दे हैं, वो सारे के सारे कुछ अखबारों ने छाप दिया। इसमें इंडियन एक्सप्रेस सबसे प्रमुख है, अंग्रेजी का अखबार, और ये 2 जून के अखबार में छपा है, संस्करण में छपा है। रोंगटे खड़े करने वाले तथ्य उसमें हैं। महिला पहलवानों के जो बयान हैं, जो एफआईआर का हिस्सा हैं, वो किसी भी आम नागरिक के वाकई उसको बिल्कुल एक तरह से यूं कहा जाए कि परेशान, स्तब्ध करने वाले हैं कि क्या हमारे देश में कुश्ती महासंघ का अध्यक्ष जो सांसद हो, जो प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जिसकी रक्षा में अभी उतारू दिखाई देते हों, पूरी की पूरी पार्टी उसके बचाव में महीने भर से लगी हुई हो, जो दिल्ली पुलिस महिला पहलवानों की पिटाई कर रही हो सिर्फ उनको बचाने के नाम पर कि उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन न हो, वो आदमी किस तरह के कृत्यों का, किस तरह के घिनौने ओछी हरकतों का आरोपी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो आरोप सिद्ध हो गए हैं, साबित हो गए हैं, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूं, लेकिन इन महिलाओं के आरोपों को गंभीरतापूर्वक तो लेना पड़ेगा ना। आप बिना जांच पड़ताल के इनको खारिज नहीं कर सकते। और उन लड़कियों ने, उसमें एक नाबालिग लड़की भी है जिसने ये आरोप लगाए हैं, और इंडियन एक्सप्रेस में उन आरोपों की पूरी फहरिस्त है। उनको पढ़े बगैर उनको मैं नहीं समझता कि आप समझ पाएंगे। इसलिए दोस्तों हमारी आपसे गुजारिश भी है कि आप ज़रूर उन आरोपों को पढ़िए, देखिए, वो काफ़ी ब्यौरेवार हैं। अपने इस छोटे से कार्यक्रम में मैं सबको नहीं समेट सकता, लेकिन Brijbhushan Singh को लेकर मौजूदा सरकार की मुश्किलें बढ़ गई हैं। इस बीच में जो हरियाणा वगैरह की जो खाप पंचायतें हैं, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी हिस्से के बहुत सारे किसानों का जो समूह है, उसने 9 तारीख को अल्टीमेटम दिया है कि 9 तारीख को वो दिल्ली में धमक रहे हैं, यहां आ रहे हैं और धरना पर फिर बैठेंगे, महिला पहलवानों के साथ बैठेंगे और किसी भी तरह वो पीछा नहीं छोड़ेंगे सरकार का। बहुत मुश्किल में है सरकार और ये Brijbhushan को बचाने का जो सरकार का दाव है वो कहीं बड़े राजनीतिक संकट में उसको न डाल दे। दोस्तों, ये आज की कहानी थी जिस पर मैं बात करना चाहता था। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।